हेलो। मैं समान नागरिक संहिता के बारे में बहुत कुछ सुन रहा हूँ। क्या आपने इस पर गौर किया है? ओह हाँ, मैं भी इसके बारे में पढ़ रहा हूँ। समान नागरिक संहिता काफी दिलचस्प विषय है। इसका उद्देश्य कानूनों का एक एकल सेट स्थापित करना है जो भारत के सभी नागरिकों पर लागू हो, चाहे उनका धर्म कुछ भी हो। यह समानता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम लगता है। धर्म के आधार पर अब कोई भेदभाव नहीं। ये तो कमाल की सोच है। UCC सभी के लिए समान अधिकार और व्यवहार सुनिश्चित करना चाहता है, चाहे उनकी धार्मिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। इसका उद्देश्य विभिन्न व्यक्तिगत कानूनों के कारण होने वाली असमानताओं और असमानताओं को खत्म करना है। मैं देख सकता हूँ कि लोग इसका समर्थन क्यों करेंगे। यह सभी नागरिकों के बीच निष्पक्षता और एकता को बढ़ावा देता है। समर्थकों का तर्क है कि यह लैंगिक समानता को बढ़ावा देगा, क्योंकि कई व्यक्तिगत कानूनों में महिलाओं के खिलाफ भेदभावपूर्ण प्रावधान हैं। एक समान संहिता से इन असमानताओं को दूर किया जा सकता है। मैंने इसके बारे में कुछ चिंताएँ भी सुनी हैं। मुख्य आपत्तियाँ क्या हैं? खैर, कुछ लोग सांस्कृतिक और धार्मिक प्रथाओं के संभावित नुकसान के बारे में चिंता व्यक्त करते हैं। उनका तर्क है कि व्यक्तिगत कानून हमारी विविध विरासत का एक अभिन्न अंग है और एक समान संहिता लागू करने से धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन हो सकता है। परिप्रेक्ष्य को समझता हूँ। सांस्कृतिक विविधता का संरक्षण भी आवश्यक है। यह समानता और परंपराओं के संरक्षण के बीच एक नाजुक संतुलन है। बिल्कुल। ऐसा संतुलन बनाना महत्वपूर्ण है जो हर किसी के अधिकारों और मूल्यों का सम्मान करता हो। UCC को इस तरह से डिजाइन किया जाना चाहिए जो विभिन्न धार्मिक समुदायों की संवेदनशीलता और प्रथाओं को ध्यान में रखे। मैं सहमत हूँ। समावेशिता और निष्पक्षता सुनिश्चित करने के लिए यह विभिन्न हितधारकों को शामिल करने वाली एक सहयोग। बिल्कुल। सभी के लिए कारगर समाधान खोजने के लिए खुला संवाद और रचनात्मक चर्चा आवश्यक है। मुझे उम्मीद है कि सरकार इन सभी दृष्टिकोणों को ध्यान में रखेगी और एक ऐसे UCC की दिशा में काम करेगी जो हमारी समृद्ध सांस्कृतिक छवि का सम्मान करते हुए वास्तव में समानता को बढ़ावा दे। आइए सूचित रहें और UCC के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए बातचीत में शामिल हों। हमारे समाज को आकार देने में हर आवाज़ मायने रखती है। निश्चित रूप से। आइए विषय पर शोध और चर्चा जारी रखें। हमारी पीढ़ी में सकारात्मक बदलाव में योगदान देने की शक्ति है। बिल्कुल, रिया। साथ मिलकर हम बदलाव ला सकते हैं और अधिक न्यायसंगत और समावेशी भारत की दिशा में काम कर सकते हैं।
अपने विचार साझा करने के लिए धन्यवाद, प्रिया। आपके साथ ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करना हमेशा अच्छा लगता है। इसी तरह, रिया, आइए बातचीत जारी रखें और अपने समाज को एक बेहतर जगह बनाने में लगे रहें। निश्चित रूप से। ध्यान रखना, प्रिया, और चलो जल्दी ही मिलते हैं। तुम भी, रिया। जल्दी ही आपसे बात। अलविदा। बाय।